तो ये भी एक Gigabyte का H eighty one motherboard है और इसके ऊपर एक बेहतरीन सोल्यूशन बता के जा रहा हूँ ताकि जो भी बंदा इसके ऊपर काम करते हो, अगर <clears throat> इस टाइप का बोर्ड आ जाता है तो टाइम कैसे सेव करे और तुरंत आपको कैसे फाइंड आउट करना है कि इसका जो नो पावर केस है उसमें से PCH खराब है। तो अभी शॉर्टकट एक बता रहा हूँ जो कि आसान तरीके से चेक करना मैं बस दिखा रहा हूँ। इससे क्या होगा कि आपका जो टाइम है वो इधर उधर करने से बच जाएगा, क्योंकि आप ऐसी टाइप के बोर्ड लेके बहुत कुछ करते फिरते हो। तो ये रैम को हटा देता हूँ, रैम का कोई काम नहीं है। तो देखो अभी ये एक बोर्ड है, ध्यान से देख लो इस बोर्ड को, और ये मॉडल नंबर भी देख लो, इसी बोर्ड पे ये लागू है। तो ये है Gigabyte G H eighty one M S, clear देख सकते हो। तो ये फिलहाल नो पावर है। और, और एक बात, ये जो बोर्ड है अभी वारंटी पीरियड के अंदर है, पर जिस कस्टमर का बोर्ड था उन्होंने ये भेजा था, अगर छोटा मोटा कुछ प्रॉब्लम हो तो रिपेयर करके देने को बोला, क्योंकि सर्विस सेंटर में ये बोर्ड अगर जाता तो करीब ट्वेंटी डेज लगता है, तो उतना टाइम नहीं है उनके पास, इसलिए सर्विस सेंटर पे भेजा है, तो <clears throat> मेरे पास भेजा है, मतलब हमारा शॉप पे। तो अभी देखो आ, सिंपल सी एक ट्रिक मैं दिखा देता हूँ। मैं भी इस बोर्ड में कुछ भी करने वाला नहीं हूँ, पर बस सोल्यूशन देके जा रहा हूँ, मेथड को बता रहा हूँ कैसे काम करोगे आप, आ, क्योंकि मैं भी कुछ करूँगा तो ये दोबारा ये सर्विस सेंटर में रिसीव नहीं करेगा। तो मैं चाहता हूँ कि इस बोर्ड को सर्विस सेंटर रिसीव करे और इसके बदले रिप्लेस में एक नया बोर्ड दे, या फिर उनके पास अगर बीजीए मशीन हो तो PCH को रिवॉल्व करके या फिर चिप को चेंज करके फिक्स कर दे। तो देखो मैं सिंपल बता रहा हूँ, ये वारंटी पीरियड के अंदर है ये बोर्ड, तो इसके ऊपर बहुत सारा जो 81 है मैंने वीडियो लगभग दे के रखा है, पर ये एक और भी बेहतरीन वीडियो दे रहा हूँ ताकि आप समझ जाओ और सीखो। ये देखो डिबग कार्ड जिनके पास है वो भी देखो, जिनके पास नहीं है वो भी देखो, मैं दोनों तरफ का सोल्यूशन बता के जा रहा हूँ। तो डिबग कार्ड जिनके पास है, पहला स्टेप वो है, ये पावर दिया, कोई भी लाइट नहीं है, मतलब फुल्ली डेड। तो फुल डेड के ऊपर मैंने यहाँ पर एक जो पी चैनल मॉसफेट है इसको हटा के बाईपास करके सोल्यूशन बताया था, पर इस बोर्ड में ऐसा नहीं है, हर बोर्ड में एक ही सोल्यूशन काम नहीं करता है। देखने में प्रॉब्लम एक जैसा लगता है पर सोल्यूशन अलग होता है, ये सबको पता है। जो ये फॉलो नहीं करता है उनके पास बहुत सारा ऐसे बहुत लोगों का वीडियो जो अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि वो खुद ही नहीं जानता है, इसलिए लोगों को दोष दे के फिरता है। तो देखो अभी नो पावर का ये एक केस है, मतलब डेट का, तो डिबग कार्ड में कुछ भी लाइट नहीं है। तो मैंने ऑलरेडी पावर दे के रखा है एसएमपीएस में, वो भी मैं दिखाता हूँ। बोर्ड में पावर है, कहाँ गया मेरा प्रॉप, एक सेकेंड।
और एक गया कहाँ, ये एक और, और एक अच्छा नीचे है। तो ये देखो ब्लैक को मैं ग्राउंड कर रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो मल्टीमीटर फॉलो करो और भी नीचे आ जाओ तो समझ जाओगे। अब मल्टीमीटर को फॉलो करो, ये देखो इसका रीसेट वोल्टेज 2.97 है और स्विचिंग वोल्टेज जो है ज़ीरो पॉइंट मतलब वन वोल्ट से लेके zero point thirty six nineteen तक, मतलब ज़ीरो पॉइंट नाइनटीन तक फ्लक्चुएट हो रहा है। देख सकते हो, ध्यान से देख लो, ऐसी टाइप का ही प्रॉब्लम आता है ज़्यादातर ये एट्टी वन का सीरीज में। तो ये, ये जो डेट मतलब फुल डेट है, ये हंड्रेड परसेंट में सिक्सटी परसेंट बोर्ड में ऐसा आता है। और ये क्यों होता है, अर्थिंग की वजह से ये प्रॉब्लम आता है। जो बिना अर्थिंग के मतलब सिस्टम चलाते हो, अर्थिंग उनका जबर मतलब स्ट्रांग नहीं है, तो ये प्रॉब्लम अर्थिंग की वजह से एस एम पी एस हो के ही ऐसा आता है, जो कि फाइव वोल्ट सेक्शन से ये प्रॉब्लम बनता है। और अर्थिंग की वजह से ही फाइव वोल्ट सेक्शन से ही ज़्यादातर गड़बड़ आता है इस सीरीज़ के बोर्ड में, जो 81 का सीरीज़ है GIGABYTE का। अदर बोर्ड में क्या होता है मुझे नहीं पता, पर इस बोर्ड में क्या होता है मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर स्विचिंग वोल्टेज कितना है, वन पॉइंट से ले वन वोल्ट से लेके मतलब zero point twenty nine nineteen तक मतलब फ्लक्चुएट हो रहा है। तो अगर यहाँ पर कांस्टेंट थ्री पॉइंट थ्री रहना चाहिए, पर ये नहीं रहेगा। तो देखो इसका शॉर्ट क्यों है, इसको जब भी आप ऐसा केस देखो तो तुरंत एक चीज करो और समझ जाओ कि क्या शॉर्ट है। तो हालांकि इस बोर्ड में PCH शॉर्ट है, आपके पास जो केस आएगा कुछ अलग कंपोनेंट भी शॉर्ट हो सकता है, आईओ भी खराब हो सकता है, या फिर छोटा मोटा कैपेसिटर हो सकता है, कोई मॉस्फेट हो सकता है। पर मेरे केस में इस बोर्ड में PCH ही खराब है, वो मैं एक्सप्लेन करके क्लियर कर रहा हूँ, वीडियो में बने रहो। तो देखो जिनके पास डिबग कार्ड है वो तो समझ जाओगे कि भाई मेरे यहाँ पर लाइट नहीं है, पर कभी कभार ब्लिंक कर रहा है। ये देखो दिखा रहा हूँ, ये देखो छोटा छोटा करके ब्लिंक कर रहा है, पर यहाँ पर जो ग्लो फुल एलईडी ग्लो नहीं हो रहा है, तो कभी कभार ब्लिंक कर रहा है। और जिनके पास डिबग कार्ड नहीं है, डिबग कार्ड हटा दिया, मान लो आपके पास डिबग कार्ड नहीं है, तो बस मल्टीमीटर को ही फॉलो करना है। पी एस ऑन जो है ऐसे फ्लक्चुएट होगा। ये पी एस ऑन पे जब आप डालोगे तो वन वोल्ट से लेके जीरो पॉइंट नाइनटीन तक, उसके नीचे भी आ सकता है। तो इसी से आपको समझ जाना है कि मेरा भाई डिबग कार्ड में पी एस ऑन का एलईडी जल नहीं रहा है, जिनके पास नहीं है डिबग कार्ड। और जिनके पास डिबग कार्ड है वो डाल दिया तो भाई कोई एलईडी नहीं है। देखो क्लियर देख सकते हो, यहाँ पर जो एलईडी होना चाहिए था पी एस ऑन का नहीं है। तो इससे क्या होता है, हमारा जो यहाँ पर फाइव वोल्ट का सेक्शन है, अभी मैं ऑन बोर्ड पे दिखाता हूँ, नहीं तो नहीं समझोगे।
तो ऐसे करना पड़ेगा और फ़ोन को ऐसे करता हूँ ताकि दिख जाए, दोनों ही बराबर दिखे। तो देखो यहाँ पर एक पी चैनल मॉसफेट होता है, इस पी चैनल मॉसफेट का सोर्स से वोल्टेज जाता है और ड्रेन से आउट होता है फाइव वोल्ट। तो अभी एक ग्राउंड कर दिया मैंने यहाँ पर। तो एक ग्राउंड करने के बाद इसका सोर्स में कुछ भी वोल्टेज नहीं है, ड्रेन पे भी कुछ भी वोल्टेज नहीं है। ड्रेन पे है, ड्रेन पे है वन, वो सेम वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रहा है, मतलब पी एस वन पे जितना हो रहा है, पी एस वन स्विच पे हमारा जितना वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रहा है, ये देखो सेम इसका ड्रेन पे भी उतना वोल्टेज ही फ्लक्चुएट हो रहा है, वन वोल्ट से लेके मतलब नाइनटीन तक जीरो पॉइंट। तो देखो ये सप्लाई तो दे रहा है आउटपुट से, पर ये वोल्टेज PCH को भी जाता है, ठीक है, और ये PCH ले नहीं पा रहा है। क्यों ले नहीं ले नहीं पा रहा है, क्यों? इसके पीछे या देखो ये शॉर्ट सर्किट होने की वजह से ऐसा होता है, मैं पहले बता दिया। तो इसको आप फाइनली फाइंड आउट कैसे करेंगे कि हाँ भाई PCH ही हमारा ख़राब है, तो वो बता रहा हूँ। तो इसको हटा देता हूँ, VRM का पावर हटा दिया, और इसका जो SMPS का पावर टोटल बोर्ड मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया पावर सप्लाई से। अब मैं क्या करूँगा, इसका जो ढक्कन है इसे खोलूँगा, बस खोलूँगा। इस ढक्कन को खोलने से वारंटी अवार्ड नहीं होगा, पर क्या है अगर मैंने कुछ भी गलती कर दिया इस बोर्ड में, थोड़ा सा भी SMD चला दिया तो सर्विस सेंटर ये बोर्ड डिनाई कर देगा, नहीं लेगा, वेरिफिकेशन में ये अटक जाएगा। तो आपको भी ऐसा नहीं करना है अगर वारंटी पीरियड के अंदर आता है, और क्योंकि वारंटी में जब भी जाता है सबको पता है GIGABYTE में करीब पहले तो एक मंथ ले लेता था, अभी ट्वेंटी डेज़ या फिर ट्वेंटी फाइव डेज़ लगेगा। तो हर जगह पे क्या होता है पता नहीं, पर कलकत्ता में हमारा ऐसा चल रहा है अभी, जो GIGABYTE का सर्विस सेंटर इतना डिले हो रहा है। अलग जगह पे अलग कंट्री पे अलग बात है, पर हमारा यहाँ पर ऐसा हो रहा है। इसलिए कस्टमर ने कहा है कि अगर छोटा मोटा कुछ हो तो भाई रिपेयर करके दो, और बिग इशू हो तो रिटर्न करो, फिर सर्विस सेंटर भेजेंगे। तो इसे सर्विस सेंटर भेजने के लिए मैं भेज रहा हूँ, पर थोड़ा सा दिखा के दे रहा हूँ कि भाई प्रॉब्लम क्या है। तो अभी क्या है आपके पास, इस इसको चेक करने के लिए आपके पास डीसी पावर सप्लाई चाहिए। थर्टी वोल्ट फाइव एम्पेयर हो तो चल जाएगा, पर टेन एम्पेयर हो तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि एम्पेयर जितना ज़्यादा आप पावर सप्लाई परचेस करते हो हर काम में आपको हो जाएगा। पर मोबाइल रिपेयरिंग में जो जो बंदा काम करता है वो फाइव एम्पेयर से ही काम चला लेता है, क्योंकि उससे ज़्यादा लगता नहीं है। पर अभी लेटेस्ट जनरेशन का जो मोबाइल आ रहा है वो फाइव एम्पेयर से काम नहीं बनने वाला है, उसको उनका भी टेन एम्पेयर का चाहिए होगा कुछ और एक दो साल बाद। पर अभी से स्टार्ट हो गया <coughs> क्योंकि ये जो शॉर्ट है फाइव एम्पेयर से शॉर्ट रिमूव नहीं होता है, लैपटॉप में तो होता ही नहीं है। लैपटॉप में काम करना है तो टेन एम्पेयर का ही डीसी पावर सप्लाई चाहिए, चाहे जिस कंपनी का ही हो।
तो देखो मैंने फाइव वोल्ट पे सेट कर दिया 4.94 और एक को मैंने यहाँ पर डाल दिया, ये देख सकते हो ब्लैक प्रॉप को। और अभी दोनों तरफ़ दिखाता हूँ। तो ये जो इसका आउटपुट है, मतलब ड्रेन इसका आउटपुट है, तो ड्रेन पे मैं फाइव वोल्ट डायरेक्ट इंपोर्ट करता हूँ, ठीक है। तो डीसी पावर पे देखो, ये देखो जब भी मैंने इनपुट कर दिया तो कितना लोड ले रहा है, फाइव फाइव एम्पेयर तक लोड ले रहा है, फाइव सिक्स एम्पेयर तक यहाँ पर लोड मुझे ले रहा है। और अभी मैं ये देखो, ये PCH पे मैंने थोड़ा सा लिक्विड दिया तो स्मेल्ट हो गया। और भी पास से देखो समझ जाओगे, ये देखो ये चालू हो गया, देखो मतलब बीच में रह नहीं रहा है, बहुत हीट हो रहा है, बहुत। तो इससे इजीली आपको पता चल जाएगा, आपका टाइम भी सेव होगा। ये देखो छोड़ दिया, लिक्विड मिडिल बीच पे आ, सेंटर पे आ गया, अब डाल दिया सेंटर से चला जा रहा है, छोड़ दिया, देखो बीच में आ गया, दूर से देखो, छोड़ दिया बीच में है, डाल दिया, ये देखो, ये देखो स्मेल्ट हो रहा है, छोड़ दिया बीच में है, दिया, जब भी मैं दे रहा हूँ यहाँ पर सिक्स एम्पियर कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो इसका PCH ही शॉर्ट है, तो यही दिखाना था ताकि आपका टाइम ऐसी टाइप के अगर केस आए तो आपका टाइम वेस्ट ना हो। अगर वारंटी में है तो बढ़िया सर्विस सेंटर भेजो, अगर वारंटी में ना हो तो आप डायरेक्टली रिटर्न कर दो, क्योंकि फालतू में रख के इधर उधर करोगे आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो इससे बोर्ड तो रिपेयर नहीं बनने वाला है, पर आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा और इससे आपका कुछ भी नॉलेज भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये वीडियो अगर देख लिया तो आप तुरंत, मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप ऐसे देख के अगर चेक करके आपको लगे कि हाँ PCH ही शॉर्ट है तो रिटर्न कर देना चाहिए आपको, और आप रिटर्न भी करेंगे इस वीडियो अगर मिल जाए तो। अगर ये वीडियो नहीं मिला है जिन जिन को, वो इसके पीछे थोड़ा सा टाइम वेस्ट करेगा, पर ठीक है, कुछ अगर ज्ञान नॉलेज आ जाए तो ठीक है, टाइम वेस्ट कर, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, क्योंकि ये हमारा काम है। तो मैं क्लीन कर देता हूँ ताकि पता ना चले सर्विस सेंटर वालों को कि ये बोर्ड पहले किसी को, किसी ने देखा था, और ये पता भी नहीं चलेगा। तो लो सफ़र शुरू हो गया। अब इसे डालता हूँ, ये डाल दिया, अब ये चला जाएगा वारंटी पे। तो कुछ भी नॉलेज मिला है, कुछ भी जानकारी मिला है तो भाई एक लाइक करके जाओ, और तो कुछ माँगता नहीं हूँ मैं। तो लव you all, मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी में। जय हिंद।